सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 7 फरवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स ये कहां पे बनेगा? तो आंसर होगा भोपाल मध्य प्रदेश में। सलालम क्या होता है? तो ये खेल है, आप इसे फोटो में देखो, इसमें खिलाड़ी को चप्पू के सहारे पानी के बहाव की दिशा में और बहाव के विपरीत सबसे तेज निकलना होता है, जो कम टाइम में आगे जाएगा वही जीतेगा। तो अब देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स ये बनेगा भोपाल मध्य प्रदेश में। इसे एशियाड व ओलंपिक की तैयारियों के लिए बनाया जा रहा है। एशियन गेम्स आपके 2022 में होंगे चाइना के हांगझाऊ में, और 2022 में ही आपके विंटर ओलंपिक गेम्स भी हो रहे हैं, कहाँ पे? बीजिंग चाइना में। 2022 में ही कॉमनवेल्थ गेम्स भी होंगे बर्मिंघम यूके में, और आपको बता दूं 2022 में आपके फीफा वर्ल्ड कप भी होंगे कतर दोहा में। तो इस प्रश्न से सिंपल सा याद रखेंगे, देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स कहाँ पे बनेगा? भोपाल मध्य मध्य प्रदेश में। और हमने पढ़ा था मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क, मध्य प्रदेश बनाएगा देश की पहली साइबर तहसील, और मध्य प्रदेश सरकार ने ग्वालियर में पहला ड्रोन मेला भी आयोजित किया था। मध्य प्रदेश में ही विश्व संगीत तानसेन उत्सव का भी आयोजन हुआ था। और मध्य प्रदेश का इंदौर ये भारत का पहला वाटर प्लस प्रमाणित शहर भी घोषित किया गया। सबसे स्वच्छ तो ये है ही सही। और मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में भारत की पहली hot air balloon wild life safari भी शुरू हुई थी। और मध्य प्रदेश वाहनों के लिए यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य भी बना था। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अभी 2022 से टॉपिक वाइज Current Affairs की सीरीज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। उसके दो वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं अभी तक। देखो अभी तक जनवरी महीना निकला है तो जनवरी महीने के इंपॉर्टेंट डेज जो भी है विद थीम, उसका वीडियो मैंने बना करके अपलोड कर दिया। उसके बाद भारत या विश्व में जो भी चीजें पहली बार हुई है और इस तरह के संबंधित जो भी प्रश्न आप लोगों ने Current Affairs में पढ़े हैं उसका भी वीडियो बना करके कल मैंने अपलोड कर दिया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि उन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके भी मैंने आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड करवा दिया। तो वो वीडियो आप देख लेंगे, उसके बाद जा करके अपनी crack exam एप्लीकेशन पे वो सारे क्वेश्चन की क्विज लगा लेंगे, अच्छे से टेस्ट लगा लेंगे, ताकि ये सारे क्वेश्चन आपको याद भी हो जाए। तो अगर वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो देख लीजिएगा। और अगर सीरीज अच्छी लगती है, चाहते हैं इस तरह की सीरीज कंटिन्यू रहे, आगे और भी टॉपिक वाइज वीडियोस अपलोड हो, तो इसे सपोर्ट जरूर करिएगा। सपोर्ट मतलब अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना और लाइक करना मत भूलना। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए 6 फरवरी 2022 को किस देश की क्रिकेट टीम 1000 वनडे मैच खेलने वाली विश्व की पहली टीम बन गई है? तो आंसर होगा भारत। तो अभी 6 फरवरी को भारत और वेस्ट इंडीज के बीच वनडे सीरीज का पहला मैच खेला गया और ये भारत का 1000वां वनडे मैच है। और इस तरह से भारत 1000 वनडे मैच खेलने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। भारत ने पहला वनडे कब और किसके साथ खेला था? 1974 में इंग्लैंड के खिलाफ खेला था। और ये जो 1000वां वनडे मैच है ये कहां पे खेला गया?
ये गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। अच्छा, अभी हम लोगों ने पढ़ा भी था, सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाली पहली एशियाई टीम कौन सी बनी थी? तो भी आंसर होगा भारत। अच्छा, आप तो ये बताओ, ICC women's cricketer of the year किसे चुना गया? स्मृति मंधाना को, और इन्हें ही रचेल हे हो फ्लिंट अवार्ड भी मिला। उसके अलावा पूछा जाए ICC men's cricketer of the year किसे चुना गया? तो पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी को, इन्हें ही सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी मिली और ये अवार्ड पाने वाले ये पहले पाकिस्तानी क्रिकेटर बन गए हैं। और पूछा जाए ICC men's T twenty international cricket of the year चुना गया पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान को। वहीं ICC women's T twenty international cricketer of the year चुना गया इंग्लैंड की टेमी बेमोंट को। और ICC men's ODI cricketer of the year किसे चुना गया? पाकिस्तान के बाबर आजम को। और ICC women's ODI cricketer of the year चुना गया लिजेल ली को, ये साउथ अफ्रीका की है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। बाकी आईसीसी की स्थापना होती है 1909 में, हेडक्वार्टर दुबई में है। सीईओ इसके हैं कौन? जॉफ एलार्डिस। चेयरमैन है ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड के हैं। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी किस राज्य में देश का दूसरा सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में। तो अभी अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू, उन्होंने तवांग के बुद्ध पार्क में 104 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज फहराकर नया रिकॉर्ड बनाया है। ये तिरंगा 10,000 फीट की ऊंचाई पर तवांग शहर में फहराया गया और ऊंचाई के मामले में देश में दूसरा सबसे ऊंचा ध्वज है। अच्छा, देश का सबसे बड़ा राष्ट्र ध्वज कहाँ मिलेगा आपको? लद्दाख में। अच्छा, अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि भारतीय रेलवे दुनिया का सबसे ऊंचा पुल कहाँ पे बना रहा है, तो आंसर होगा मणिपुर में। और भारत का सबसे लंबा रोड आर्च ब्रिज कहाँ पे बना? मेघालय के पूर्वी खासी हिल्स जिले में, जिसका नाम है वाह्य ब्रिज। और अभी उड़ीसा का सबसे लंबा पुल बना था जिसका नाम है टी सेतु, टी आकार का है ये, महानदी पर बना है कटक जिले में। अच्छा बताओ, भारत का पहला ओपन रॉक संग्रहालय कहाँ पे खुला? हैदराबाद में। दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा कहाँ पे लगाया गया? असम में। और सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा बना? काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है, ये आपको मिलेगा असम में। भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र कहाँ पे शुरू हुआ? केरल में। लेकिन यहाँ तो बात अरुणाचल प्रदेश की है, तो ये रहा मैप में अरुणाचल प्रदेश, कैपिटल इसकी ईटानगर है, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू, गवर्नर हो गए बीडी मिश्रा। आप जानते हो भारत के किस राज्य में सबसे पहले सनराइज होता है? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में।
और जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India की रिपोर्ट आई थी, उसने बताया था कि भारत में जितना भी ग्रेफाइट है उसका 35% तो आपको अकेले अरुणाचल प्रदेश में ही मिल जाएगा। वैसे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोलकाता में। और अभी भारत में पहली बार वेनेडियम के भंडार कहाँ पे मिले थे? अरुणाचल प्रदेश के पापुम पारे जिले में। अभी अरुणाचल प्रदेश ने ही 2021 को शिक्षा के वर्ष के रूप में घोषित किया था और इन्होंने ही आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना शुरू की थी। अभी अरुणाचल प्रदेश के राज्य तितली बनी है केसर ए हिंद और अरुणाचल प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर बने थे संजय दत्त। तो ये आप याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, हाल ही में किसे power system operation corporation limited का सीएमडी बनाया? एस आर नरसिम्हन को। तो अभी एस आर नरसिम्हन को पावर ऑपरेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड का सीएमडी बनाया गया है। एक्चुअली में इन्हें इसका एडिशनल चार्ज दिया गया, अतिरिक्त प्रभार। बाकी Ravi Mittal insolvency and bankruptcy board of India के अध्यक्ष बने, पुष्प कुमार जोशी एचपीसीएल के सीएमडी बने और डॉक्टर अनंत नागेश्वरन मुख्य आर्थिक सलाहकार चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर बने। अच्छा बनाओ, अभी ग्यारहवें नंबर की महारत्न कंपनी कौन सी बनी थी? तो आंसर होगा power finance corporation of India. बढ़ते आगे। बताओ, अभी हाल ही में देश के तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो आंसर होगा त्रिपुरा में। तो अभी त्रिपुरा के जो मुख्यमंत्री हैं बिप्लब कुमार देब, उन्होंने बांग्लादेश के साथ तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन किया। इस बॉर्डर हाट का निर्माण भारत के कमालपुर और बांग्लादेश के कुरमा घाट को जोड़ने वाली सीमा पर किया गया है। वर्तमान में आपको बता दूं, त्रिपुरा में ही भारत बांग्लादेश सीमा पर पहले से दो सीमा हाट हैं, यानी कि बॉर्डर हाट हैं। इसमें से एक सिपाही जाला जिले में कमल सागर में है और दूसरा दक्षिण त्रिपुरा जिले के श्रीनगर में है। अच्छा, ये बॉर्डर हाट मतलब क्या हो गया? तो ये एक तरीके से खुले बाजार के तौर पर बांग्लादेश और भारत सीमा पर सप्ताह में एक बार लगते हैं, जिसमें दोनों देशों के ज़्यादा से ज़्यादा 50 विक्रेता इसमें भाग लेते हैं। अब बात यहाँ पे त्रिपुरा की, तो ये रहा मैप में त्रिपुरा। देखो, त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला है, मुख्यमंत्री हैं बिप्लब कुमार देव और गवर्नर हैं कौन? सत्यदेव नारायण आर्य। अच्छा, खर्ची पूजा ये हिंदू फेस्टिवल है किस स्टेट का? एग्जाम में पूछा जाता है तो आंसर होगा त्रिपुरा का। त्रिपुरा में आपको रुद्र सागर झील मिलेगी और इसी के बीच में आपको नीर महल मिलेगा, जहाँ पे नीर महल उत्सव मनाया जाता है। तो कुछ प्रमुख झीलें आपको याद रखनी है तो याद रख लो, एक तो रुद्र सागर झील और एक डुम्बर लेक झील भी याद रख लो। यहीं पे महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट भी आपको मिलेगा। अच्छा, कौन सा वो भारतीय राज्य है जो बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है? तो आंसर होगा त्रिपुरा। अभी त्रिपुरा में चौवालीसवां कोकबोरोक दिवस भी मनाया गया था इसे त्रिपुरी भाषा दिवस भी कहते हैं, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे फिर बताइए कौन सा राज्य प्री प्राइमरी छात्रों के लिए खुले मैदान में कक्षाएं आयोजित करने के लिए पराय शिक्षालय पड़ोस स्कूल की शुरुआत करेगा? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो अभी पश्चिम बंगाल सरकार ने प्राथमिक और पूर्व प्राथमिक छात्रों के लिए एक ओपन एयर कक्षा कार्यक्रम जिसका नाम है पराय शिक्षालय यानी कि पड़ोस स्कूल को शुरू करने की घोषणा की है। तो पराय शिक्षालय के तहत अब खुले मैदान में कक्षाएं आयोजित की जाएंगी। उद्देश्य क्या है, ऐसा क्यों किया जा रहा है? तो स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए कोविड नाइन्टीन महामारी बाधित शिक्षा के चलते पश्चिम बंगाल सरकार ने इस परियोजना को शुरू करने की घोषणा की है। पश्चिम बंगाल की बात है तो ये रहा मैप में पश्चिम बंगाल, कैपिटल इसकी कोलकाता है और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ये इसी नदी के नीचे है। और कोलकाता में आपको जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India का हेडक्वार्टर मिल जाएगा, यूको बैंक का हेडक्वार्टर मिल जाएगा, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का मिल जाएगा, बंधन बैंक का आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और कोलकाता बंदरगाह का नाम डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे रख दिया गया। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है, तो यहीं पर है कोलकाता में। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़। अभी आपको याद होगा यूनेस्को ने कोलकाता की दुर्गा पूजा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत यानी कि इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज साइट के रूप में मान्यता दी है। और पश्चिम बंगाल के दुर्गापुरा में एशिया का सबसे बड़ा सोलर ट्री भी लगाया गया है। अभी यहीं पे ही कृषक बंधु योजना भी शुरू हुई थी और पश्चिम बंगाल में ही बना है देश का पहला टायर पार्क। देखो देखो यहाँ पे आपको दो टाइगर रिजर्व मिलेंगे, सुंदरबन टाइगर रिजर्व और Buxa tiger reserve. Gorumara national park भी यहीं पर है, neo valley Neora valley national park यहाँ पर है, सिंगालीला नेशनल पार्क यहाँ पर है। यहाँ पे आपको जल्दापारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिल जाएगा, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये आप ध्यान रखेंगे। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी अंडर 19 विश्व कप का खिताब किसने जीत लिया? तो आंसर होगा भारत ने। तो अभी भारत ने अंडर 19 विश्व कप के फाइनल में इंग्लैंड को हरा करके रिकॉर्ड पांचवी बार ये खिताब जीत लिया है। तो याद रखना किसे हराया हमने? इंग्लैंड को हराया। और इसमें प्लेयर ऑफ द मैच कौन रहे? राज अंगद बावा, पाँच विकेट लिए इन्होंने। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न हो गया। उसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको बताता हूँ, रिवाइज करवाता हूँ। अभी आठवां अंडर 19 एशिया कप किसने जीता था? भारत ने, श्रीलंका को हराया था उसमें, वो दुबई में हुआ था। अच्छा बताओ बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर कौन बन गए? उन्मुक्त चंद बन गए। और पूछा जाए कि एक पारी में 10 विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज कौन बने थे? तो एजाज पटेल, जो कि न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं। और अभी दिसंबर महीने के लिए ICC men's player of the month भी इनको चुना गया था। और राष्ट्रीय नेत्रहीन क्रिकेट टूर्नामेंट को किसने जीता था? आंध्र प्रदेश ने कर्नाटक को हरा करके।
और बिग बैश लीग में शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी थी? स्मृति मंधाना। अच्छा बताओ, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को किसने जीता? तमिलनाडु ने जीता कर्नाटक को हरा करके। और अभी दुनिया के सबसे उम्र दराज टेस्ट क्रिकेटर का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? इलिन ऐश। और बताओ 2021 में T twenty men's world cup जो हुए थे ओमान और यूनाइटेड अरब अमीरात में, उसको जीता ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हरा करके। और आईपीएल भी याद रखना, देखो आईपीएल जो 2021 में हुए थे वो इसका चौदहवां संस्करण था, जो कि फाइनल कहाँ पे हुए थे? यूनाइटेड अरब अमीरात में, जिसको जीता था चेन्नई सुपर किंग ने कोलकाता नाइट राइडर को हरा करके। उसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे थे हर्षल पटेल, जो कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के हैं। दो तरह की कैप होती है, पर्पल कैप और ऑरेंज कैप। पर्पल कैप मिलती है जो सबसे ज़्यादा विकेट लेते हैं, वो मिली थी हर्षल पटेल को। ऑरेंज कैप मिलती है जो सबसे ज़्यादा रन बनाते हैं, वो मिली थी ऋतुराज गायकवाड़ को। ये चेन्नई सुपर किंग के हैं। अब 2022 के आईपीएल कहाँ पे होंगे? भारत में होंगे। ये इसका पंद्रहवां एडिशन होगा। इसमें याद रखना टोटल 10 टीमें खेलेंगी, दो नई टीमें बन गई हैं, लखनऊ और अहमदाबाद टीम। आपको बताना है अभी लखनऊ टीम का नया नाम क्या हो गया है या इसका नाम क्या कर दिया गया है। और 2022 और 2023 आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर बन गया है टाटा ग्रुप, वीवो को इसने रिप्लेस कर दिया। तो इतना आप याद रखेंगे। बढ़ते आगे, बताइए अभी किस राज्य ने शासन में सुधार के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया? तो आंसर होगा असम ने। तो अभी असम के जो मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, उन्होंने प्रोजेक्ट सद्भावना लॉन्च किया है। तो इसका उद्देश्य क्या है? एक साल के भीतर राज्य सचिवालय में पड़ी 4-5 लाख से अधिक लंबित फाइलों का निपटान करना और एक इसके लिए पोर्टल बनाया जाएगा जहां पे लोग अपनी लंबित फाइलों की सूचना दे सकेंगे। तो प्रोजेक्ट सद्भावना ये शुरू किया है किसने? असम ने। तो ये रहा मैप में असम। देखो असम की कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा और गवर्नर है जगदीश मुखी। और याद रखना अभी राज्य का पहला खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? असम के डिब्रूगढ़ में। और असम की पहली महिला वित्त मंत्री का नाम क्या है? फाइनेंस मिनिस्टर का अजंता नियोग है। उसी तरह से याद रखो असम पुलिस की पहली महिला महानिरीक्षक इंस्पेक्टर जनरल कौन बनी? वायलेट बरुआ। और असम ने अभी किसे अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया? रतन टाटा जी को, जिसको कहते हैं असम वैभव। अभी भारत का पहला ई फिश मार्केट ये असम ने लॉन्च किया था, जिसका नाम है फिश वाले। और अभी जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग मिला था और ये पूर्वोत्तर की पहली शराब है जिसे जीआई टैग मिला। जुडिमा चावल से इसको बनाया जाता है, दिमासा समुदाय के द्वारा इसे बनाया जाता है। और यहीं पे आपको काजीरंगा नेशनल पार्क भी मिलेगा, जो कि एक सिंग वाले गेंडों के लिए फेमस है। हम लोगों ने पढ़ा था सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला ये भारत का पहला नेशनल पार्क बना है। यहीं पे आपको नामेरी नेशनल पार्क मिलेगा, मानस नेशनल पार्क मिलेगा, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क मिलेगा औरंग नेशनल पार्क मिलेगा। ये तो पांच नेशनल पार्क हो गए, अभी दो नए बन गए हैं। छठा बना था रायमोना नेशनल पार्क जो कि गोल्डन लंगूर के लिए फेमस है, और सातवां या भारत का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क है ये देहिंग पटकई नेशनल पार्क जो कि असम का सातवां है। और याद रखना असम के गुवाहाटी में ही दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा भी लगाया गया। देखो यहाँ पे बिहू नृत्य काफ़ी फेमस है, बगुरुम्बा नृत्य बहुत फेमस है, एक पुटोला नाच भी याद रखो, ये भी असम का है। असम ने कोरोना के खिलाफ जागरूकता फैलाने के लिए इसको शुरू किया था, लेकिन असम का क्लासिकल डांस पूछेगा एग्जामिनर तो फिर आंसर करना सतरिया। अच्छा, भारत का पहला तेल का कुआं कहाँ पे खोजा गया था? डिगबोई असम में। तो इतना आप याद रखेंगे। बढ़ते आगे, बताइए अभी किस राज्य ने क्लेप कार्यक्रम को शुरू किया? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने स्वच्छ आंध्र प्रदेश यानी कि क्लेप जगन्नाथ स्वच्छ संकल्प कार्यक्रम को लॉन्च किया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? घर घर जाकर कचरे के संग्रह, उसके अलावा तरल और ठोस कचरे को अलग-अलग करना, घर में खाद बनाना और ऑन साइट अपशिष्ट उपचार करने के लिए प्रोत्साहित करना, और इसी के साथ ग्रामीण क्षेत्रों को खुले में शौच से मुक्त करने के भी प्रयास करना, ये इसका उद्देश्य है क्लेप कार्यक्रम का, जिसको शुरू किया आंध्र प्रदेश ने। तो ये रहा मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी, गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य, तो आंध्र प्रदेश है। देश का पहला दिशा पुलिस स्टेशन कहाँ पे खुला था? आंध्र प्रदेश में। भारत का पहला एक्वा मेगा फूड पार्क कहाँ पे बना? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में। भारत की पहली फ्रूट ट्रेन ये आंध्र प्रदेश से ही रवाना हुई थी। और भारत का पहला ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म ये लॉन्च हुआ था आंध्र प्रदेश में ही। अभी हमने पढ़ा था राष्ट्रीय नेत्रहीन क्रिकेट टूर्नामेंट को किसने जीता? आंध्र प्रदेश ने। अभी आईपीएफ यानी कि Indian police foundation smart policing index 2020 launch हुआ था, उसमें टॉप पे रहा था आंध्र प्रदेश। और अभी एक रिपोर्ट हम लोगों ने पढ़ी थी भाई, क्षेत्रफल, वन क्षेत्रफल में तो सबसे नंबर वन पे मध्य प्रदेश है, लेकिन उसकी वृद्धि के मामले में नंबर वन पे कौन है? आंध्र प्रदेश। और यहाँ पे आपको एक टाइगर रिजर्व भी मिलेगा जिसको कहते हैं नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। और इस टाइगर रिजर्व का वो भाग जो कि तेलंगाना में चला गया उसे कहते हैं अमराबाद। तो इस तरह से तेलंगाना में आपको दो टाइगर रिजर्व मिल जाएंगे, एक है कवल और दूसरा है अमराबाद। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, फरवरी 2022 में अभी लता मंगेशकर जी का निधन हो गया, पूछा जा रहा है उन्हें किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो आंसर होगा सन 2001 में। तो प्रसिद्ध गायिका थी लता मंगेशकर जी, अभी 6 फरवरी को उनका निधन हो गया। उन्होंने 1000 से ज़्यादा हिंदी फिल्मों में गाने गाए और 36 से ज़्यादा भारतीय भाषाओं में गाया है। उन्हें सन 2001 में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया था, जिसे कहते हैं भारत रत्न। उसके अलावा पद्म विभूषण, पद्म भूषण भी इनको मिल चुका है। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
बताइए हाल ही में कौन सी फेलोशिप केंद्र सरकार के द्वारा अपने वेस्ट टू वेल्थ मिशन के तहत शुरू की गई है? तो आंसर होगा स्वच्छता सारथी। तो भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय ने स्वच्छता सारथी फेलोशिप 2022 की घोषणा की है और इसे इसके वेस्ट टू वेल्थ मिशन के तहत लॉन्च किया गया है। तो ये यंग जो इनोवेटर्स हैं उनको सशक्त बनाएगा, उन्हें एम्पावर करेगा। वो जो वेस्ट मैनेजमेंट यानी कि अपशिष्ट प्रबंधन, अपशिष्ट जागरूकता अभियान आदि के कार्य में लगे हुए हैं। अच्छा, मैं आपसे पूछूंगा दो प्रश्न। बताओ, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे कब मनाते हैं हम? 5 मई को। और अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस, इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप डे, ये कोई फिक्स नहीं है, सितंबर के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है। लास्ट 2021 में तो 18 सितंबर को मनाया था, अब 2022 में 17 सितंबर को मनाएंगे। चलो एक और प्रश्न बता दो, सबसे ज्यादा ओडीएफ प्लस गांव के मामले में कौन सा राज्य टॉप पे रहा है? इसका प्रश्न, इसका उत्तर आप ही को देना है। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, संस्कृति, शांति और अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी वीक 2022 ये कब तक मनाया जाएगा? 1 से 7 फरवरी तक। तो वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी वीक ये एक वार्षिक कार्यक्रम है जो कि फरवरी के पहले सप्ताह यानी कि 1 से 7 फरवरी के दौरान मनाया जाता है। उद्देश्य क्या है इसे मनाने का? संस्कृति, शांति और अहिंसा को बढ़ावा देना। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। और हाँ, एक बार फिर से याद दिला दूं, वो टॉपिक वाइज Current Affairs की जो सीरीज हमने स्टार्ट की है, जो मैंने आपको बताया था, उसको देखना मत भूलिएगा। देखो कल आपसे क्या पूछा था, अभी अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय साइट घोषित किया गया, ये कहाँ पर है? तो आंसर होगा हरियाणा में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और इन सबका क्विज बना करके आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया, वहीं पे इनकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। Crack exam एप्लीकेशन अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और सेशन पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।